नमस्कार, मैं आत्मज्योति आर्य आपके साथ KP news bulletin में। आइए देखते हैं दिन भर के समाचार। शुरू करते हैं सुर्खियों से। पार्षद मोहम्मद नवाज खान और युवा नेता मोहम्मद फेरोज खान ने विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लिया। मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने पहली बार बीजापुर को दी भेंट। कर्नाटक में नाइट कर्फ्यू, दिल्ली में रद्द हुआ अंबेडकर पर प्रोग्राम, ओमिक्रॉन से हर ओर कोहराम। हिंदी की जगह कन्नड़ को बनाया जरूरी, कर्नाटक शिक्षा विभाग के फैसले पर हाईकोर्ट ने उठाए सवाल। मोदी का ऐलान, 5 से 18 साल के बच्चों के लिए 3 जनवरी से वैक्सीनेशन, बुजुर्गों हेल्थ वर्कर्स के लिए 10 जनवरी से बूस्टर डोज। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, विज्ञापन खर्च को लेकर केजरीवाल सरकार पर अमित शाह के वार पर आपका पलटवार। अब समाचार विस्तार से। पहले स्थानीय समाचार। बीदर नगर सभा के पार्षद मोहम्मद नवाज खान और युवाओं में उभरते युवा नेता मोहम्मद फेरोज खान ने शहर में विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लिया। इस अवसर पर लोगों से मिलकर उन्हें शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर खान के साथ समर्थक व कार्यकर्ता उपस्थित थे। बीदर दक्षिण के विधायक बंडेपा खाशमपुर ने बसवेश्वर जात्रा महोत्सव के दौरान दक्षिण क्षेत्र का दौरा किया और इसके साथ ग्राम में खेल कूद के लिए स्टेडियम निर्माण के लिए भी परिसर का निरीक्षण किया। इस अवसर पर ग्राम के नेता आदि उपस्थित थे। राज्य सरकार के रात्रि कर्फ्यू की घोषणा के साथ ही बीदर के लोगों को उन अफवाहों से छुटकारा मिला जिसमें कहा जा रहा था कि सरकार की फिर से संपूर्ण रूप से कर्फ्यू लगाने की संभावना है। इस अफवाह से लोगों में एक बेचैनी बनी हुई थी। विशेषकर महिलाओं और स्कूली बच्चों को इस बात की चिंता अधिक सता रही थी, जिस पर अब विराम लग गया है। आज सरकार द्वारा रात्रि कर्फ्यू की घोषणा के साथ ही सोशल मीडिया पर इस घोषणा की चर्चा अधिक फैलनी शुरू हुई है। अब लोग रात में होने वाले कार्यक्रमों को सीमित करने की तैयारी में हैं। अब देखते हैं समाचार राज्य के। राज्य के मुख्यमंत्री बनने के बाद बसवराज बोम्मई ने पहली बार बीजापुर का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लिया और अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक आदि की। इस अवसर पर मंत्री, विधायक और विधान परिषद सदस्य सहित उच्च अधिकारी उपस्थित थे।
ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮಗೆ ಚಿಂತೆ ಆಗಿರುವಂಥದ್ದು ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ, ಕೇರಳ ಜೊತೆಗೆ ಈಗ ತಮಿಳುನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತದೆ, ಕರ್ನಾಟಕ ಸುತ್ತಲೂ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತಿರೋದ್ರಿಂದ ಕಳೆದ ಬಾರಿ ಎರಡನೇ ವೇವು ಇದೇ ಥರ ಮೊದಲು ಸುತ್ತಲೂ ರಾಜ್ಯಗಳಿಗೆ ಬಂದು ಆಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ ಬಂದಿತ್ತು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಬಾರ್ಡ್ರಿಗೆ ಇನ್ನಷ್ಟು ಕಟ್ಟೆಚ್ಚರವನ್ನು ವಹಿಸುವಂಥದ್ದು, ಅದು ತಮಿಳುನಾಡು ಬಾರ್ಡ್ರ್ ಸೇರಿಸಿ ಈಗ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಮತ್ತು ಕೇರಳ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ವಿ, ಅವುಗಳ ಇನ್ನಷ್ಟು ಕಟ್ಟೆಚ್ಚರ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ವಹಿಸಿ ತಮಿಳುನಾಡಿನ ಬಾರ್ಡ್ರನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು ಕಟ್ಟೆಚ್ಚರ ವಹಿಸಿ ಅಲ್ಲಿ ನಿರ್ಬಂಧಗಳನ್ನು ಹಾಕಿ ಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದವ್ರನ್ನ ಮತ್ತು 2 ಡೋಸ್ ತೊಗೊಂಡವ್ರನ್ನ ಮಾತ್ರ ಬಿಡುವಂಥದ್ದು ಏನಿದೆ ಅದನ್ನು ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ನ್ಯೂ ಇಯರ್ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ಗೆ ನಾಳೆ ಅಂತಿಮವಾದಂಥ ಮಾರ್ಗಸೂಚಿ ಬರ್ತದೆ. ಎಲ್ಲ ಗೊಂದಲಗಳನ್ನು ನಿವಾರಣೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ನಾಳೆ ನಾನು ಬೆಳಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಅಡ್ವೈಸರ್ಸು ಮತ್ತು ಹಿರಿಯ ಸಚಿವರು ಮತ್ತು ಹಿರಿಯ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಚರ್ಚೆ ಮಾಡಿ ಅದನ್ನು ನಾವು ಫೈನಲೈಸ್ ಮಾಡಿ ಸ್ಪಷ್ಟವಾದಂಥ ನಿರ್ದೇಶನವನ್ನು ಕೊಡ್ತೇವೆ.
ಸರ್, ನೈಟ್ ಕರ್ಫ್ಯೂ ಬಗ್ಗೆ ಗಡಿ ಭಾಗದ ಸಮಸ್ಯೆ,
ಅದನ್ನು ಕೂಡ ನಾಳೆ ತೀರ್ಮಾನ ಮಾಡ್ತೀವಿ.
ಈಗ ಗಡಿ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಚೆಕ್ ಪೋಸ್ಟ್ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಸರ್. ವಿಜಯಪುರದಲ್ಲಿ 11 ಚೆಕ್ ಪೋಸ್ಟ್ ಇದ್ದಾವೆ. ಕೆಲವು ಚೆಕ್ ಪೋಸ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಹಳ ನಿರ್ಲಕ್ಷ್ಯ ವಹಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ.
नाइट कर्फ्यू ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर पूरे देश में सख्ती बरती जा रही है। सभी राज्य इससे निपटने के लिए दिशा निर्देश जारी कर रहे हैं। साथ ही इनका कड़ाई से पालन करने के लिए भी कहा जा रहा है। इसी कड़ी में कर्नाटक सरकार ने नाइट कर्फ्यू का आदेश दिया है। इसके अलावा दिल्ली में भी कोरोना गाइडलाइन को लेकर सख्ती की तैयारी की जा रही है। यहां 5 जनवरी को BR Ambedkar पर होने वाला एक बड़ा कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री के सुधाकर ने रविवार को नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया। इसके मुताबिक 28 दिसंबर से रात 10 बजे से सुबह 5 तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। यह आदेश अगले 10 दिन के लिए जारी किया गया है। इसके साथ ही कर्नाटक सरकार ने नए साल की पार्टी और भीड़ भाड़ को लेकर भी निर्देश जारी किए हैं। कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि 28 दिसंबर से अगले 10 दिन तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। इस दौरान रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक धारा 144 लागू रहेगी। कर्नाटक में स्नातक स्तर पर हिंदी की जगह कन्नड़ भाषा को अनिवार्य किए जाने पर विवाद पैदा हो गया है। राज्य सरकार के इस फैसले पर प्रदेश हाईकोर्ट ने गंभीर आपत्ति जताई है। साथ ही केंद्र सरकार से पूछा है कि क्या नई शिक्षा नीति के तहत कोई राज्य अपनी भाषा को अनिवार्य कर सकता है। केंद्र सरकार इस मामले का अध्ययन कर रही है और जल्द ही अदालत में अपना जवाब दाखिल करेगी। बहरहाल कोर्ट के हस्तक्षेप से फिलहाल उन सैकड़ों हिंदी शिक्षकों ने राहत की सांस ली है जिनकी नौकरी हिंदी नहीं पढ़ाए जाने की वजह से खतरे में पड़ गई थी। स्वास्थ्य मंत्री के सुधाकर ने आज कहा कि सार्वजनिक स्थानों पर सभी तरह के नए साल की पार्टियों पर पूरी तरह प्रतिबंध रहेगा। होटल, रेस्टोरेंट, पब और अन्य जगहों को 50% ऑक्यूपेंसी के साथ संचालित करने की अनुमति होगी। राज्य सरकार के आदेश में कहा गया है कि रात का कर्फ्यू 28 दिसंबर से 7 जनवरी के बीच और होटल, रेस्तरां, पब के लिए प्रतिबंध 30 जनवरी से 2 जनवरी के बीच प्रभावी रहेगा। सभी संस्थाओं के स्टाफ सदस्यों के पास कोविड-19 नकारात्मक RT-PCR report और 2 खुराक के साथ पूरी तरह से टीकाकरण के दस्तावेज होना होगा। बीजापुर शहर के रंग मंदिर में मोहम्मद रफी साहब का 97वें जन्म दिवस के मौके पर डाउन ग्रुप द्वारा एक संगीत कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें कलाकारों ने भाग लेकर रफी साहब की यादों को ताज़ा किया।
अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटते हैं ब्रेक के बाद।
हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुभते सवालात और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, local और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP news 24/7।
Noor education trust Bidar की ओर से चलाए जाने वाला Noor MEd college Bidar, recognized by NCTE Delhi and affiliated to Gulbarga University, Gulbarga. Admission are open for the academic year 2021-22। विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए नूर एमएड कॉलेज में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। बीदर शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र Noor MEd college, Shahpur gate, Bidar. Phone numbers 9945283920, 8482221297।
Break के बाद आपका स्वागत है। आइए देखते हैं अन्य समाचार। पीएम मोदी ने देश के नाम संबोधन में शनिवार रात 3 बड़े ऐलान किए। इसके तहत 15 साल से 18 साल के बच्चों को 3 जनवरी सोमवार 2022 से कोरोना का टीका लगाया जाएगा। पीएम मोदी ने इसके साथ ही हेल्थ वर्कर्स और फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए बूस्टर डोज की घोषणा कर दी है। पीएम मोदी ने कहा कि 60 साल से अधिक उम्र के उन लोगों को भी बूस्टर डोज दिया जाएगा जो दूसरी गंभीर बीमारियों से पीड़ित हैं। पीएम मोदी ने बच्चों के टीकाकरण का ऐलान करते हुए कहा कि यह देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही, स्कूल कॉलेज में जा रहे हमारे बच्चों और उनके माता पिता की चिंता दूर करेगा। पीएम मोदी ने कहा, 15 साल से 18 साल के आयु के बीच के जो बच्चे हैं, अब उनके लिए देश में वैक्सीनेशन प्रारंभ होगा। 2022 में 3 जनवरी को सोमवार के दिन से इसकी शुरुआत की जाएगी। आम आदमी पार्टी ने विज्ञापनों पर दिल्ली सरकार के खर्च को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर निशाना साधने को लेकर यह कहते हुए पलटवार किया कि यह कुछ वैसा ही है जैसे उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आपने सरकारी विज्ञापन पर होने वाले खर्चे के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर भी निशाना साधते हुए कहा कि दिल्ली में योगी जी और मोदी जी के 850 होर्डिंग है, जबकि दिल्ली सरकार की 108 होर्डिंग है। आपने एक बयान में कहा कि दिल्ली सरकार एक साल में केवल 70 करोड़ रुपए विज्ञापनों पर खर्चती है, जबकि योगी सरकार एक साल में 2000 करोड़ रुपए खर्च करती है।
कांग्रेस ने शनिवार को आरोप लगाया कि केंद्र सरकार 5 राज्यों के विधानसभा चुनावों के बाद हाल ही में निरस्त किए गए तीनों विवादास्पद कृषि कानूनों को वापस लाने की साजिश कर रही है। इसके मद्देनजर पार्टी ने इन चुनावों में बीजेपी को पराजित कर उसे सबक सिखाने की लोगों से अपील की। दरअसल केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने शुक्रवार को नागपुर में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए तीनों कृषि कानूनों को आजादी के बाद लाया गया एक बड़ा सुधार करार दिया था और संकेत दिया था कि सरकार इन कानूनों को वापस ला सकती है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने रविवार को कहा कि केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव के लिए टीके की बूस्टर खुराक दिए जाने संबंधी मेरे सुझाव को मान लिया है। गांधी ने साथ ही कहा कि टीके का कवच और बूस्टर खुराक देश के प्रत्येक नागरिक को उपलब्ध कराई जानी चाहिए। कांग्रेस नेता का यह बयान स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम मोर्चे के कर्मियों को 10 जनवरी से एहतियाती खुराक दिए जाने संबंधी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शनिवार को की गई घोषणा के बाद आया है। भारत में ओमिक्रॉन अब काफी तेजी से फैलने लगा है। इसके साथ ही तीसरी लहर का खतरा भी बढ़ता नजर आ रहा है। ओमिक्रॉन अब तक 17 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में फैल चुका है। देश में अब तक कुल 452 मरीज मिल चुके हैं। बढ़ते मामलों को देखते हुए देश के कई राज्यों में क्रिसमस और नए साल की पार्टियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन भी भयावह रूप लेता जा रहा है। इसके मद्देनजर 25 दिसंबर से लेकर नए साल तक सरकारों ने कड़ी सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच जारी सीमा विवाद को आम सहमति से सुलझा लिया गया है। न्यूज एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट बताती है कि दोनों पक्षों ने इस बात पर सहमति जताई है कि बाढ़ और बॉर्डर को लेकर दोनों पक्षों की सहमति से आगे काम किया जाएगा। डॉन की रिपोर्ट बताती है कि हालांकि यह साफ नहीं है कि बातचीत किस स्तर पर हुई है। बता दें कि हाल ही में तालिबान लड़ाकों ने बॉर्डर पर बाड़ लगाने से रोक दिया था और कांटेदार तार छीन लिए थे। लड़ाकों ने पाकिस्तानी सैनिकों की बाड़ लगाने को लेकर चेतावनी दी थी। देखते हैं समाचार फिल्मों के। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को सांप ने काटा, तबीयत स्थिर। सलमान नया साल मनाने परिवार और दोस्तों के साथ मुंबई से बाहर अपने फार्म हाउस गए थे, जहां उनके साथ ये हादसा हुआ। खेल जगत के समाचार। एशेज 2021-22 ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को मैच के पहले दिन पहली पारी में 185 रन पर समेट दिया। इसके जवाब में पहले दिन का खेल समाप्त होने तक एक विकेट पर 61 रन बनाए। अंत में देखते हैं समाचार बाजार के। 5 दिन बाद यानी 1 जनवरी से एटीएम से कैश निकालना और जमा करना महंगा पड़ने वाला है। बैंक ग्राहक एटीएम से कैश ट्रांजैक्शन के लिए पहले जितना भुगतान कर रहे थे, अब उससे अधिक भुगतान करना होगा। 1 जनवरी 2022 से ग्राहकों को फ्री एटीएम ट्रांजैक्शन लिमिट पार करने पर ज्यादा भुगतान करना होगा। फिर से एक नजर सुर्खियों पर। पार्षद मोहम्मद नवाज खान और युवा नेता मोहम्मद फेरोज खान ने विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लिया। मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने पहली बार बीजापुर को दी भेंट। कर्नाटक में नाइट कर्फ्यू, दिल्ली में रद्द हुआ अंबेडकर पर प्रोग्राम, ओमिक्रॉन से हर ओर कोहराम।
हिंदी की जगह कन्नड़ को बनाया जरूरी, कर्नाटक शिक्षा विभाग के फैसले पर हाईकोर्ट ने उठाए सवाल। मोदी का ऐलान, 5 से 18 साल के बच्चों के लिए 3 जनवरी से वैक्सीनेशन, बुजुर्गों हेल्थ वर्कर्स के लिए 10 जनवरी से बूस्टर डोज। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, विज्ञापन खर्च को लेकर केजरीवाल सरकार पर अमित शाह के वार पर आपका पलटवार। KP NEWS में फिलहाल इतना ही। समाचारों के लिए जुड़े रहिए KP News 24/7 से। फिर मिलेंगे कुछ और समाचारों के साथ। धन्यवाद।